सो हे गास तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं OnePlus Z के बारे में OnePlus Z जो की officially confirm हो चुका है और OnePlus Z जो की इंडिया के अंदर हम लोगो 10th July को officially देखने को मिलेगा और अगर इस phone का launch event में थोड़ा सा भी delay होता है तो July के mid तक officially देखने को मिलेगा यहां पर confirm हो चुका है और इस phone का pricing भी इंडिया के अंदर confirm हो चुका है कि 25,000 रुपीज के range में ही इंडिया के अंदर release होने वाला है OnePlus Z और specs के लिए no doubt क्योंकि इस phone के अंदर बहुत अच्छा specs देखने को मिलने वाला है और काफी अच्छा smartphone होने वाला है upper mid range के range में और specs के लिए यार आप लोग इस phone के तरब जा सकते हो क्योंकि upper mid range के pricing में specs अंदर को really में बहुत अच्छा इस phone के अंदर देखने को मिलेगा और OnePlus Z जो कि एक 5G smartphone होने वाला है upper mid range के pricing में तो start करते हैं इस video को without wasting any more time let's jump into the video display concept के बारे में बात करते हैं 90Hz का refresh rate इस phone के display में देखने को मिलेगा जहां पे 6.55 इंच का display मिलने वाला है और display भी यार Full HD Plus के resolution के साथ आने वाला है जहां पे Super AMOLED का panel देखने को मिलेगा और जैसे कि Super AMOLED का panel इस phone के अंदर मिल रहा है तो no doubt इस phone का display बहुत अच्छा होने वाला है और display हम लोगों जैसे कि इस phone के अंदर एक Full View display देखने को मिलेगा जहां पे एक center पंचोल होने वाला है और यह पंचोल भी यह बहुत थिक होगा और Super AMOLED का panel मिल रहा है तो in-display fingerprint scanner इस phone के अंदर देखने को मिलेगा performance और chipset के बारे में बात करते है Snapdragon 760 5G chipset इस phone के अंदर देखने को मिलेगा chipset almost confirm हो चुका है और यह chipset जो कि 2.6 GHz पे clock है यह chipset जो कि Reali में बहुत ज्यादा powerful chipset है और यह chipset जो कि Dual 5G connectivity को support करने वाला है LPDDR4X RAM का support इस phone के अंदर देखने को मिलेगा और UFS 3.0 storage का भी support इस phone के अंदर देखने को मिलेगा और यह phone जो कि Android 11 के साथ आने वाला है जहाँ पे oxygen noise का support इस phone के अंदर देखने को मिलेगा कैमरे के बारे में बात करते हैं triple rear camera setup इस phone के अंदर देखने को मिलेगा तो यहार Reali में इस phone के अंदर अच्छा camera setup मिल रहा है जहाँ पे primary camera देखने को मिलेगा 64 megapixel का primary camera भी हम लोगो Reali में बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है as compared to the OnePlus 8 series क्योंकि OnePlus 8 series के अंदर 48 megapixel का ही primary camera मिला है पर इस phone के अंदर 64 megapixel का primary camera देखने को मिलेगा followed by 16 megapixel ultra wide angle lens followed by 5 megapixel micro sensor बात करते हैं front facing camera के बारे में front में देखने को मिलेगा 16 megapixel का AI selfie camera battery और charging के बारे में बात करते हैं 4300 mAh का battery इस phone के अंदर देखने को मिलेगा battery almost confirm हो चुका है और battery wake up के लिए no doubt है क्योंकि इस phone के अंदर battery wake up भी हम लोगों को बहुत अच्छा देखने को मिलेगा charging के लिए 38 का एक warp charging देखने को मिलेगा warp charger भी out of the box आने वाला है और केबल इस phone के अंदर हम लोगो type support देखने को मिलेगा pricing और release date के बारे में बात करते है OnePlus Z का expected और confirm pricing होने वाला है 20,000 से 25,000 रुपीज के range में 20,000 से 25,000 रुपीज के range में इस phone का pricing almost confirm हो चुका है और बहुत सारे यूटूबर्स जो के इस phone का pricing reveal कर चुके है तो इससे confirm होता है कि OnePlus Z का pricing confirm हो चुका है अपर mid range के price range पे OnePlus Z जो के इंडिया के अंदर release होने वाला है और respects के लिए no doubt क्योंकि इस phone के अंदर respects हम लोगो और ELE में बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है और अगर आप लोगों को ये वीडियो में अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो का लाइक कर दीजे सेर कर दीजे अगर आप लोग चैनल पे नए है तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लिजे ये चैनल पे और कमेंट करके जरूबत है ये best part of this वीडियो तो मैं मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में